नमस्कार दोस्तों आप यह वीडियो देखते रहे हैं और आज मैं आपको बताऊंगा आईपी मेसेंजर के बारे में यह क्या होता है और यह किस तरह से काम करता है कैसे हम से एक PC से दूसरे PC में हम फाइल ट्रांसफर कर पाते हैं वो भी स्पीड लिए मारा कि पाता को आपने कहीं और देखा होगा आपको कभी एक फाइल अपने कंप्यूटर से दूसरे के कंप्यूटर में ट्राम स्फ़र करनी हर नहीं हो तहा 신경 काफी बढ़ी होती है तो आप कहीं बार पन्रैयो का ही उसकरते हैं पेंडाय में क्या होता है कि हम प्हेंड़र में पहले डेटा कोपी करते हैं फिर उस पेंड़र को ले जाके दुसरे कंप्योटर में लगाते हैं और फिर उस में से लुप इसमें कोपी करते हैं इस टायब का सफ्हेर है जिसमानाव लेंस से पया है कि यह पने देखा है जो मेरा थी यह से कनेक्टड से और यह मैंसे चैनलने तोंबlor मौणें से कनेक्ट भानगे यह सब्सक्राइब यह मेरी तो इसमें भी मेंने आई पी यह इसे कि आप देख पा रहें यहां पर बोनों PC में एक दुष्टे से कनेक्ट होगए इस इस में के दूँए जो मोडम हम देख रहा है इसके दूँए अगर कर सकते हैं यह में लेकाल के में उस PC की पीछे लेंपोर्ट में लगा दें तो डायरेक्ट लिभी कनेक्ट हो जाएगा बट उतनी स्पीड नहीं मिलेगी जिससे कि फास्ट लिएटा ट्रांसफर हो पाए तो यह जो आइपी मेसेंजर है यह अच्छा सौफ्टर है और इस मोडेम के जरिए जो हम जो हमारा पीसी है उसमें से इस वाले पीसी में हम जो है डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं किस तरह से करेंगे मैं आपको बताऊंगा तो दूस्तों यह जो है हमारा पीसी है मेर को इस पीसी में से उस पीसी में ट्रांसफर करना है डेटा तो हम क्या करेंगे यह जो आपको दिख रहा है एपी मेसेंजर यहां से उप्शन में जाएंग Display Capture करनी उस PC जवरसा ह Executive न हो सकती है अब आपके हम जो पोब्डर कोपी करेंगे सी इस पीजे से उस PC में में जो सब्छार कोपी करना और है और यहां पर चुर्ख के रहे हैं具 हाँ यहां पर हमने कैना कोई भी जोब एक पड़र पनावDoo तक यह बांना है कि यह कॉपी करना है किशेक अन न काफी सारे फैल्डर ले सकते हैं यह से यूझे कि मुझे यह वाला लेना नाम का फोल्डर हैं यह मने ली है और फैल्डर लेना है फिर से उसी में गए फैल्डर नहीं तरहे फिर से जुक्तुप हूआ को स्लैक करना है वह और इस ड़हांसेलेक्टेड है हमी इसको गणिरा नाइस ए जब यह मेरा इस जो करें भी स्वा जिस स्ब्सक्राइब करना हुआ हां फर्सक्रीयों मेरा धूसरा पीक्षा हसका करना है यहां पर जो फिदे हैं ऐसो यह यहां पर प्रिद़ेंगा जिसको सब्सक्सक्रेश हो निए हम दूसरा यहां प्रेस्ट आ रही है जारे हां तो सफक्रीस पर फॉल्ड़र दिखे जाता है जो फस्कून इससेलेक करके बेचाता है, तो यहां पर जैसे इन टीट करेखे और सेव गपके तो यह ट्रांसफर होगे है, जैसे इसे देख आ रहे है, तो यह ट्रांसफर श्वीजा आपको पड़ती है, शिक्स Mbps, काफी अच्छी है, पेंडरे के मुकाबले यह काफी अच पेंडरे में आपको तीन या चार Mbps मिलती है, अभी तक देखिए, एक मिनीट भी नहीं हुआ और यहां पर हमारे जो है, डेट सो से उपर Mbps ट्रांसफर हो चुकी है, तो इस तरह से हम यहां पर जो है, फाइल ट्रांसफर कर सकते हैं, आपकी मेसेंजर के थूँ, आज के यह इतना ही, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करिए, और और भी इसे वीडियो के लिए सब्सक्राइब करिए, और शेयर भी कर सकते हैं, जो देखने के लिए धन्यवाद,